नमस्कार मैं हूँ आपके साथ अनुशका राय और आप देख रहे हैं स्टार सेवन टीवी न्यूज आईए बढ़ते हैं आज के कुछ प्रमुख समाचार की और बच्चे हैं या सूपर कम्प्यूटर सोनभदर के बच्चे आँख पर पट्टी बांध कर पढ़ते हैं किताब जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना रेनुकूट सोन भद्र के धर्ती पर पहली बार माइंड डेवलप्मेंट सेंटर के बच्चे आँख में पट्टी बांध कर पड़ते हैं किताब आपको बताते चलें कि रेनुकूट सोन भद्र में इस्थित एक ऐसे ही सेंटर पर जा पहुंचे हमारे स्टार सेवन टीवी न्यूज रिपोर्टर शिव नरेश जहां पर बच्चों को बिना देके ही सब कुछ देखने की ट्रेनिंग दी जा रही थी आईए मिलवाते हैं उन बच्चों से जो आँख पर पट्टी बांध कर सब कुछ देख सकते हैं नवस्कार मैं सिर्णर्स आप देखने श्टार स्वन की इस वक्त में मौझूद हूं रेनिकुट शोन बात्री में यहां पर आप देख सकते हैं सबसाब माइंड डेवल्प्मेंट सेंटर यहां पर माइंड को डेवल्प्ट किया जाता है वो कैसे किया जाता है क्या प्रोस पर कि ऐसा जो आँख में जैसा कि आप आईए मैं यहां दिखाता हूं बच्चे है या सूपर कंप्यूटर जैसे आप चित्र में आप साफ साफ देख सकते हैं कि बच्ची के आँख में पट्टी बदा हुआ है और उसके बावजूद वो सारा लेटर और कलर और सब कुछ पहचान लेते हैं इसके बारे में भी मैं सर से जानूगा लास्ट में लेकिन मैं फिलहाल बच्चे से मिलवाता हूं और इनका पर्चे कराता हूं बिटापका क्या नाम है? मेरे नाम विद्धिया सोनी है, मैं स्टेव पब्लिक स्कूल में पढ़ती हूँ, मेरे पापा का नाम, मैं फादर नेम इस अमनाथ सोनी, I will study in 8th क्लास, मैं इनकूछ सोन बद्र में रहती हूँ, बिटापका नाम? माइ नेम इस प्रगय सिंदवाल, I live in सोन बद्र में, my school name is KDKVM, भवन केसरी, देवी, कनोडिया, विद्यमंदर, my father's name is Mr. Rajesh Kumar. माइ नेम इस कत्यानी तिवारी, my father's name is Dinesh Kumar तिवारी, I am studying in 5th क्लास, and my school name is Montessori. यह मैं आपको बता दूँ, यह बच्चे रेनुकूट के ही हैं, सोन बद्र के ही हैं, तो अब मैं उनसे यह कुछ है, तो कहते हैं कि यह आँख में पट्टी बांध के वो सब कुछ पैशान लेंगी, और यह जो लेटर है, जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं कि यह कई पन्न दिखेगा, यह जो मैं प्रेज बोलूँगा, वो यह खोलेंगे, वो बाग आप वीडियो में सब समझ जाएंगे, तो यह सर करते हैं, कैसे आप मेरे साथ आ जाईए, तो यह क्या करना पड़ेगा, यह क्या पट्टी आँख में बांध के कैसे आप करेंगे, सर इसको आप को इसमें से दिखाए देता है या नहीं? अच्छा जी, बनीए मुझे भी तो, मैं आपके आपको पर देता हूँ, पिर आपको मसूँज करिए कि क्या आपको दिखाए देता है या नहीं? जी, जी, तो आप यह देख देख रहे हैं कि सर हमारे आउंग में पट्टी बांध कि आपको डिखता है कि नहीं अब आप खुद बता इए मैं नैंने कोई एक्टिविटी मुझे नजर नहीं आ रही है क्योंकि पूरा अंथेरा है यहां से इधर से मुझे कुछ दिखने रहा है मैं खुद मेरे आंगे पर्टी बंदू जैसा आप देख सकते हैं वीडियो में और कुछ भी मुझे दिखने रहा है यही चीज मैं इन बच्चों के उपर मैं करूंगा और इनसे में जाने कोशिद को यह सर मुझे अंगली दिखा रहे हैं मुझे वाकई में कुछ दिखने रहा है तो हम इन बच्चों के उपर देखेंगे और यह कैसा रिजल रहता है फिर हम दो देखेंगे ठीक सर अब हम यह तिनों बच्चों के आंग पर सब्सक्राइब हैं जैसा कि आपने देखा कि आपको यह कॉटन है सब्सक्राइब लगाने कपद शुबाएं उसी बात है आपको कुछ नहीं कुछ नहीं पर से पत्री बांद हैं डबल कोटेट हो जा रहा है यह तो बच्चों के आप बांद के आपके टेस्ट कर सकते हैं तो बब थ्धों कि थोड़ा समनाग बच्चे का कि नाग से वह स्मेल करते हैं कि फाइफ आरगंस एक्टिव हते हैं कि चलिए सरोके हो गया अब आपके सामने यहां पर कुछ लेटर हो रहा है भूख है आप इसमें से कुछ आप देख सकते हैं कि मैं इन तीनों बच्चियों को आंक में पट्टी बांदिया हूं तो मिद करता हूं कि कुछ दिख नहीं रहा होगा लेकिन इन्हें सब कुछ तो सबसे पहले तो इनको कुछ पता नहीं है मैं अभी क्या करने वाला आपको पता है क्यूंकि यह दूफसे हैं कि इनका कुछ है तो मुझे लगता कि वो रहेगा लेकिन आप देख सकते हैं कि यह मेरा कि देख सकते हैं मैं बताऊंगा भी नहीं कि बच्ची बच्चों को पता चल जाएगा कि है क्या चीज तो मैं सबसे पहले तुम्हें पकड़ाना चाहूंगा बाभू आप यह बताओ इस यह क्या चीज है आप इसके बारे में बताएए मैं आपको यहांत में क्या दिया हूं और इसमें क्या लिख्या हुआ कैसा कलर रहा है क्या है यह किसी का कार्ड है न्यूज इस इस्टार सैवन का कार्ड है यह कि क्या नाम बता सकते हैं इस पर किस नाम से हाँ एस एच आई वी लेक्टर लिखा है और एन ए आर इस एच और आपको कुछ बता सकते हैं और भी क्या यहां पर लेक्टर लिखा हुआ है बी यू आर ए ए यू ची एच आई ए एफ सोन भद्र यू पी आई डी माइनस नंबर एस टी वी यहां पर नंबर लिखा हुआ है और यह कलर क्या है कुछ आप बता सकते हैं यहां पर रेड कलर है यहां पर औरेंज कलर है यहां वाइड कलर से कुछ लिखा हुआ है पी आर इडबल एस पास पी आर इडबल एस प्रेस जी यह हो गया मैं आपको ज्यादा वीडियो में लंबा नहीं करूँगा आप देख सकते कि मेरा काड़ है प्रेस आईडी है मेरी मेरा सिमलेर्स नाम है यह इन्होंने जो बताया क्यूंकि यह मैं खुद अपने पर से निकाला हूं कि इन लोगों यह तो हो गया ठीक अब देखते हैं कि किताब है पहले तो और हमें दूसरे बच्चियों का यह तो पहला बच्ची थी और मैं इनके सामने में कुछ करने वाला हूं कि इसमें बताई यह क्या चीज लिखा हुआ है और क्या कुछ बना हुआ बता पहेंगी कि यहां पर जे बना है रेड कलर का और इसके बगल में जग बना है जग किस कलर से है जग पिंक कलर से है यह क्या है यह पता पहेंगे कि यहां पर डबलू बना है परपल कलर का अच्छी मेरे हाथ में कुछ है इसके बारे हम कुछ बताईए कि आपको हाथ में देना पड़ेगा अब बता पहेंगे मेरे हाथ में कुछ है जब मैं चेकर की बता दूंगी कि पलू कलडर का लेटर है एbra है यश का impress ल्ग देख सकते हैं कि ब्लू कलर का लेटर है च लिखा हूआ है यह तो हो गया मैं और इसके बारे मतिहान बूंद दुख नहीं रहा है यह यह बॉल है इस प बाल है यह आप अफ लदियू यह किस कलर का है मैं आपसे जाना चाहूंगा और इंज क्लर का है यह यह ग्रीन क्लर का यह यलो यह देख रहें कि आपके सामने है यह पूरा आपको दिख रहा है कि इनके आपके पट्टी बेंदे हैं फिर भी यह सब कुछ बता ले रहे हैं यह तो हो गया नार्मिली था जो बड़ा लिटर है अब मैं कुछ और आपसे दिखाने वाला हूं कि यह तो किसी को पताने क्या पेज है क्या नहीं है मैं इसको पड़िए हमें पेज नंबर बारा खुलिए यह आप देख सकते हैं कि जो मैं वोला था टेल पेज वह खुल गया और यह क्या है क्या कुछ बना हुए यह लिखा हुआ है और यहां गिफ्ट्स बने हुए है कलर फुल गिफ्ट्स बने हुए है अच्छ ठीक एक मिनट यहां पर क्या है यह क्या लिखा हुआ है और यहां फिफ्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् और आप यहां पर ट्रेनिंग के लिए अपने बच्चों को भी भी सकते हैं वो सारी जानकर मैं अभी तुरंट मैं सर से लूँगा आप यह भी चीज इसके पीछे मकसद क्या है वो भी मैं सर से जानूँगा तुम्हें लास्ट और एक यह आपके हाथ में एक बुख है अच्छा आप इसमें पेज खुले फिप्टी पेज खुले पचास नमबर कि अच्छा से जानकर मैं सर से बूम्हें आपके हाथ में कि सम्हेंगाद कर दो कि इस पे कुछ लिखा हुआ है क्या हुआ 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 है कि यहां पर फेंगर्प्रिंट का प्रेंट बना हुआ है और कुछ लिखा भी है कि यहां सिंपल आर्च माइनस एक्स वन कि इन्फ्लूइंट लिखा हुआ है तो आप देख सकते हैं कि यह छोटा सा पेज था जो 59 में बोला था पचास नमर का पेज था वो लाश अपने हाथ से खोल के बच्ची दिखा दी अब मैं एक सबसे छोटी बच्ची है मैं उनके पास जाना चाहूंगा क्योंकि यह तो बड़े हैं और लिको साथ ट्रेनिंग ज्यादा मिली हुए है मुझे नहीं मालूँ तो यह चोटी बच्ची के साथ में एक इस्प्रेंस करने वाला हूं तो यहां पर मैं यया तो ओगया आंप जानते हैं कैसा था यह बटाएं वड़ा लेटर था इसके पीछे क्या है आप देख इसके बारे में जाना चाहाँगा आपके आपके यह यह विसकि पांडा लिखा अउँआ क्लिकता पहेंगे से यहां पे लिछी हो लिखहों है वर रहे separate बोक्सेट है यहां पर को क्पाइंट की टी लिए और यहां dal धी तो करा में मैं जाना चाहूंगा जांगा यहांपी एक हमारे हैं इनंग पहिशान पार है किस कलर में कपड़े पहने हुए और क्या अट्रिविटी निकी तो सब्सक्राइब यह इस पोज में और यहां पर इनका ब्लैक कलोर का यहां पर नीचे है वह बहुत दिख नहीं रहा है लेकिन आपको तिक गया मुझे खुद नहीं दिख रहा है अच्छा भी अच्छा बट्ची आप बताईए सर का क्या पोजिशन और क्या एक्टिविटी इस पोजिशन में खड़े हैं और फिर से देखके बताएं मिझे लगता क्या बड़त बतारी है कि क्या ऐसी पोजिशन में है कि सर इस पोजिशन में खड़े हैं जैसा कि आप देख पा रहे हैं कि सर इसी पोजिशन में सभी बता रहे हैं और मैं भाई साब भाई साब आप आप आज़िए इस पाहर से आए हुए हैं साइद इनको पेचान नहीं है इनकी बताएं कि किस पोजिशन में और क्या कलर क्या क्या पहना है कैसे इस यह ग्रीन कलर का उपर डाग बीन कलर का ऊपर टिशिट पहने हैं और नीचे ब्लू कलर का लोवर है कि दाग ग्रीन है कि कलर ऊपर टिशिट का कि किस पोजिशन में यह बता है जी ठीक है ठीक है बता है ठीक है कोई बात नहीं पोजिशन तो लेकिन बता दिना बेगर देखे सब कुछ ठीक है कुई बात नहीं है खोल दीजिए निके पक्टे मैं आपसे जाना चाहूंगा आप आजाईए सर आपका नाम घ्रठीक है biggest किसल चला है और यह क्यापका मतलब है इस वह बताई कि मांड डव लपमेंज सेटर के नाम जैसे आप ने देखा होगा तो मांन डवललोफ मेंज सेंटर का नπά की एक प्रोसेस है और इस देर के साथ खोला गया है कि सुनभद्र के जितने भी बच्चे हैं उनके दिमाग को बिक्सित किया जाए ताकि वह पढ़ाई से लेके अपने आने वाले फूचर के बारे में अपनी वह जो भी मंजिल चाहते हैं उस मंजिल को हासिल कर सके इस मकसद के साथ माइं डालोप्में सेंटर को हम लोगों ने खोला हुआ है तो यह सेंटर कहां पर है क्या सुनभद्र में पहला है या और कहीं है आपने कैसे यह प्रना लेकि मुझे यहां के हैं तो कांसेप्ट हाथ में लगा तो जहां कि हैं वहीं पर खोलेंगे इस दे के साथ यहां पर खोला गया तो इस पर क्या बच्छे आपके हां लेते हैं जाद यह बच्छे आपके हैं तो और भी जैसे लोग अपने बच्छे को भेजना चाहें उसके लिए आप क्या प् तो अपने बच्चे को किसी को एट ट्रेनिंग देना है तो क्या करें आप कैसे वह आएंगे आप उनको बताएंगे फिर क्या पीस भी लगता है अलग-अलग हमारे हैं चे तरीके को कॉर्सेश करा जाते हैं सबसे पहला जो हमारे हैं कोर्स है वह डी एम इटी जिसका पूरा गिरेटा, चुझा जिससे में बता देना चाहरा हूं आपको क्या क्या पता चलता है कि जैसे शकर माद difय मसे पता चलता है कि बच्चे के दर जमजात कौन सी प्रतिवा चुपी हुई है मान लिए कोई बच्चा को अगर पता चल जाए कि मेरा एक डॉक्टर का ब्रेन है तो इधर उधर इंजिनियरी और विभाग में या और डिपार्टमेंट वो नहीं जाएगा उसका एक लाइन के लिए रहा दिमाग एक अपनी लाइफ को अच्छे तरीके से जी सकता है ठीक है तो यह जो है टेस्ट के मादद में से पता चलता है कि कौन सा टैलेंट बच्चे के अंदर छुपा हुआ है जर्मजात कौन सी प्रतिवा है साथी साथ पता चलता है कि आठ तरीके की इंटिजेंस होती है आठ में से क डोमिनेंट, इंफुलेंशल, इस्टेडी और कॉम्पलियंट इस चार तरह की परस्णालीटी होती है तो बच्चे को यह पता चलता है कि उसका बीहबियर क्या है साथ ही पता चलता है बच्चे की ब्रेन डोमिनेंसी क्या है जैसा कि आपको पता होगा कि हम लोगों के पास तीन दिमाग होते हैं राइट ब्रेंट लेफ ब्रेंट और मिड ब्रेंट ठीक है तो इस टेस्ट के मादने से पता चलता है कि बच्चे का राइट ब्रेंट कितना परसंट काम कर रहा है और लेफ ब्रेंट कितना परसंट काम कर आईक्यू लेबल एक्यू लेबल और एक्यू लेबल चारों कब बच्चे के माइन में क्या पोजीशन है कितने कितने परसेंट पर कौन कौन सा लेबल है अगर ज्यादा कोई लेबल है उसका क्या दुस्परवाव पढ़ सकता है क्या बच्चे को उसका लाब मिल सकता है अगर साथ साथ इस सारी रिपोर्ट्स देखने के बाद हम लोग बच्चे की कैरियर की काउंसलिंग करते हैं हमें पता चल जाता है कि बच्चे का माइड इस चेत्र में इस चीज के लिए बना हुआ है तो हमें उसे सजेस्ट करते हैं कि आपको इस लाइन में इस चेत्र में जाना है साथ ही साथ यह भी बहुत बहुत पूर्ण चीज़ पता चलती है कि बच्चे का लर्निंग इस्टाइल क्या है लर्निंग इस्टाइल तीन तरीके को होते हैं विज्वाल, आड़ेटरी और करनेस्थेटिक बियानि बच्चे का दिमाग देखी चीजों को जयाद रखता है चाहि will Tamam इसके बाद बच्चे को बिटेस्ट बैने कि बच्चों की आँग तो बंध है लेकिन इनका जो मिड़्ण होता है हो इसे कहीं हवेट कर पाते हैं गाइप सता ही सन लेजह बर वाते मैं और सब्सक्राइब कि sting हमारे यांms किया जाता है जिसमें 5-15 साल तक कि बच्चों को आज और हमारी हैं करेंब करते हैं हैं इस बारह में चबार बच्छे में उते हैं एक्सरसाइज कराते हैं ब्रेन एक्सरसाइज कराते हैं ब्रेन जीम कराते हैं मिड्ब्रेन के मुजिक के माद्रम से बच्चे के माइन को एकागर करते हैं कि उसके माइन के प्रोग्रामिंग करके और मिड़बेन को यह साइंस के तुरु सार्फ इसको हम तो एक्टिव करते हैं ठीक है माइन जैसे बच्छे का मिडबेन एक्टिव हो जाता है उसके बच्छे के आप पर पट्टी बांद दीजिए कोई भी कलर दीजिए कोई भी यह कताई धे नहीं है कि बच्चा आंग में पट्टी बानके यह सब चीजे करें इसके लिए हम लोगों ने माइंड डवलब्मेंट सेंटर नई खोला हुआ है में हम लोग का जो धे है वो है बच्चे के माइंड को डवलब करना जैसा कि आपको पता है कि हमारे पास तीन ब्र ब्रेंड और मिड्र अक्सर हम लोग इसमें से तीनों में से एक ही ब्रेंड से काम करते हैं दो ब्रेंड हमारे सांट पड़े रहते हैं जिलका हम बहुत कम यूज करते हैं जैसे मिड्र एक्टिवेशन होता है यह दोनों दिमाग में कम्मुनिकेशन अस्थापिद कर देता ह स्टार सेश्र दिवांग को मिला देता है एक जो म्लेंग में पहले से सुस्द पढ़ा था यह तो पहले से काम कर रहा था एकस पर था बीचका दिम beef Similar दोन जैसे एक्टी होता है तीनों को आप कर देता है सामंझज से बात करने के लिए सर अगर कोई आना चाहिए आपका एड्रेस क्या है यहां पर बताइए कोई आप से संपर करना चाहिए तो एड्रेस आप बता दीजिए वह आपके सेंटर प्यांके उकर सब्सक्राइब एड्रेस सर हमारा है सौप नंबर 34 सीवा पार्क रेनो कूट सोनबद्र रेनो कूट में आप आएंगे तो राम रहिम कट्रा के ठीक सामने हमारा यह सेंटर है यहां पर कोई भी आदमें आके संपर करके और इसका लाब ले सकता है लाश्ट में उस बच्चियों से बलाई सर ब आप लोग यह बताइए जादू की तरह आप लोग सब कुछ देख पा रहे हैं पड़ पा रहे हैं यह कैसे हो पाया है आप मुझे करने के बाद हमें इतना एफेक्ट पढ़ा हम जब लर्न करते थे कोई चीज कोश्चन एक पीस का रहता था हम उसको काफी टाइम करते थे लेकिन और नहीं पाता था अब उसकार वर रीट करते हैं तो हमें वह लर्न हो जाता है इसे इतना एफेक्ट पढ़ा कि हम लोग का लर्निंग पॉश्चन काफी हाई हो जाता है तो आप इतनी छोटी हो और इतना सारा जादू कर ले रही हो ठीक है मैं तो यही कहूंगा नह मुझे अभी सिर्फ एक मेना हुआ है यहां पर जॉइन की हुए तो इससे मुझे काफी पड़ा है पहले मुझे मैस समझ में नहीं आता था लेकिन अब तो सिर्फ एक बार समझाते तभी समझ में आ जाता है और लेर्निंग हमारा लेर्निंग पोर्शन भी काफी हाई हो चुक बहुत कारा लेर्निंग है यहां यह हमारा लेरी समझाते चेट पोर्शन यिर जीक परेकिन प्योग प्योवार लेकिन अब्सक्ट